हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका पुनः मेरे चैनल पे जिसका नाम है SA Education Point। आज हम लोग इस वीडियो में पार्शियल फ्रैक्शन क्या होता है और इंटीग्रेशन में पार्शियल फ्रैक्शन को यूज़ करके कैसे इंटीग्रेशन को इजी किया जाता है, इस वीडियो में हम आज हम लोग ये देख लेते हैं। वैसे तो पार्शियल फ्रैक्शन फाइव टाइप्स के होते हैं, पर उसमें से जो फर्स्ट सबसे सिंपल टाइप है मैं उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। बेसिकली पार्शियल फ्रैक्शन होता क्या है और उस पार्शियल फ्रैक्शन से ओरिजिनल फ्रैक्शन हम कैसे लाते हैं वो हम पहले वीडियो में देख लेते हैं। उसके बाद उसका एक क्वेश्चन इंटीग्रेशन के थ्रू हम सॉल्व करके देखेंगे। ठीक है, तो आइए चल चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। What is a partial fraction? तो इसमें बेसिकली देखा जाए तो फाइव टाइप के पार्शियल फ्रैक्शंस होते हैं जिसको हिंदी में हम आंशिक भिन्न बोलते हैं, है ना। तो आंशिक भिन्न जो है इस टाइप से फाइव टाइप्स के होते हैं। तो ये फर्स्ट वाला हम लोग इसमें से देख रहे हैं। ठीक है, एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं, उससे ये चीज़ क्लियर होगी कि जैसे जो पार्शियल फ्रैक्शन है टाइप वन में क्या होता है कि ऊपर एक एक्स का फंक्शन होता है और नीचे कुछ इस टाइप से दो ब्रैकेट्स का आपस में मल्टीप्लिकेशन होता है। तो इसमें क्या होता है कि इसको हमें ए अपॉन फर्स्ट वाला bracket a upon x minus a plus b upon x minus two, मतलब सेकंड वाला ब्रैकेट जो है एक्स माइनस बी सॉरी है ना, a upon x minus a और दूसरे ब्रैकेट में b upon x minus b. Okay, तो यहाँ पर ये इस टाइप से एक एग्जांपल लेके इसको समझते हैं हम लोग, बहुत सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल कि जैसे आपको एक को इंटीग्रेशन है, सपोज कीजिए कि जैसे आपको यदि ऐसा इंटीग्रेशन सॉल्व करना है तो हमारे पास ऐसा कोई डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं है कि जिसमें हम डायरेक्टली इसको अपन आ, मतलब एवेल्यूएट कर पाएँ। यदि ब्रैकेट को खोल भी देंगे तब भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हमारे सामने अराइज होंगी। हम कर सकते हैं पर पार्शियल फ्रैक्शन के थ्रू इसको इजीली हम कन्वर्ट कर सकते हैं, जिससे डायरेक्टली आप लॉग फंक्शन लगा के एक बार लॉग एक्स प्लस टू और दूसरा लॉग एक्स प्लस थ्री ऐसा यूज़ करके इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है कि हम लोगों को पहले पार्शियल फ्रैक्शन को समझना होगा कि जैसे अब यहाँ पर आप देख रहे हो one upon x minus two और ब्रैकेट में है ना, यहाँ पर नीचे आपस में मल्टीप्लाई एक्स माइनस थ्री, तो इसको हम क्या करते हैं कि सबसे पहले पार्शियल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं।
One upon x plus two x plus three, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि जैसे यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको ऐसा मान लेते हैं a upon x plus two और दूसरे ब्रैकेट में plus b upon x plus three, ठीक है। अब क्या करना है कि ये जो आपको दिख रहा है तो इसमें यहाँ पर इसको इधर वाले ब्रैकेट को हमको सॉल्व करना पड़ेगा ना, यहाँ पर एलसीएम लेके हम सॉल्व कर देते हैं। ये हो जाएगा one upon x plus two x plus three equal to a, यहाँ आ जाएगा x plus three plus b, यहाँ आ जाएगा एक्स प्लस टू, ठीक है। मतलब ये एलसीएम देखा जाए तो इन दोनों का एलसीएम लेके हमने इसको इधर शिफ्ट कर दिया और इसको इधर शिफ्ट कर दिया, है ना। जो हम एलसीएम नॉर्मली लेके सॉल्व करते हैं तो वही चीज़ यहाँ पे हो रही है, ठीक है। तो ये x plus two x plus three ये कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। अब one equal to a x plus three a plus b x plus two b, इस तरीके से सॉल्व हो गया। अब क्या करना है फाइनली कि यहाँ पर x वाले कोफिशिएंट अलग रखने हैं और कॉन्स्टेंट्स को अलग रखना है, है ना। मतलब कि जो आंशिक भिन्न होता है हमारा उसमें भी हम ऐसे ही करते हैं, है ना। हिंदी में पार्शियल फ्रैक्शन को आंशिक भिन्न हम कहते हैं। तो यहाँ पर यदि हम x कॉमन निकाल लेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि a और b वाली जो टर्म है, है ना, यहाँ पर हम लिख सकते हैं a प्लस बी। और जो कांस्टेंट है, जैसे यहाँ पर कांस्टेंट है तो इसको अलग तरीके से लिख, अलग एक ब्रैकेट में लिख लेते हैं, है ना। क्या है, three a, sorry three a plus two b, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पर आप आर एच एस में देख रहे हैं, एल एच एस में देख रहे हैं कि यहाँ पर सिर्फ कांस्टेंट वाले फैक्टर है, यहाँ पर x के साथ कोई ऐसा फैक्टर नहीं है, x का फंक्शन एल एच एस में नहीं है ना, या इस, इस साइड नहीं है इक्वल टू के, इक्वल टू के उस तरफ x का फंक्शन, x के साथ जो मतलब कॉफिशिएंट है और दूसरा जो है कांस्टेंट वाला कॉफिशिएंट भी है। तो कंपेयर करेंगे हम by comparing coefficient of x and by comparing coefficient of x and constant terms. By comparing coefficient of x and constant terms, तो इस केस में क्या होगा कि जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि three a plus two b, इसकी वैल्यू डायरेक्ट हम वन लिख सकते हैं, है ना। Three a plus two b इसकी वैल्यू जो है डायरेक्टली हमने लिख दी वन, और ये यहाँ पर x प्लस बी, तो x प्लस बी यहाँ पर x के साथ में बाहर x है, तो यहाँ पर x का कोई फंक्शन नहीं है। इट मीन्स कि a प्लस बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। A प्लस बी क्या हो जाएगा आपका, ज़ीरो हो जाएगा, है ना। अब यहाँ से a और b की वैल्यू हमको निकालनी पड़ेगी, तो इस a की वैल्यू को यदि b को हम इधर शिफ्ट कर दें तो माइनस बी लिख सकते हैं, है ना। A की प्लस पर हम माइनस बी लिख सकते हैं, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा कि जैसे यहाँ पर ये जो है, इस a की जो वैल्यू माइनस बी है, इसको यहाँ पर हम उठा के शिफ्ट कर देते हैं, है ना। तो उससे क्या होगा, यहाँ जो है इस जगह इस प्लेस पर हम कर देते हैं इसको, तो इस जगह three a plus two b equal to one था, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री, है ना। फिर ये हो जाएगा minus b plus two b equal to one, ठीक है। तो ये हो जाएगा minus three b plus two b equal to one, ठीक है। तो बी की वैल्यू अल्टीमेटली आपकी आ जाएगी, ठीक है, माइनस बी यहाँ पे हो जाएगा इक्वल टू वन, तो मतलब बी की वैल्यू जो है वो आ जाएगी माइनस का वन, ठीक है। ये हो गया, बी की वैल्यू आ गई माइनस वन, ठीक है। बी की वैल्यू यदि माइनस वन आएगी तो इट मीन्स यहाँ से ये क्लियर हो रहा है कि जो बी की वैल्यू माइनस वन यहाँ रखेंगे यदि हम, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी, है ना। तो इसका मतलब ये है कि ए की वैल्यू तो वन आ गई और बी की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन आ गई, ठीक है। ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू माइनस वन। इस पार्शियल फ्रैक्शन के क्वेश्चन में यहाँ पर इस वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर देते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा one upon x plus two x plus three equal to, ठीक है। अब यहाँ पर अपना हमने इसको क्या माना था, ए और बी, है ना। तो ए के अपॉन में एक्स माइनस ए है, तो ए के अपॉन में मतलब कि वन के अपॉन में x minus two, x plus two sorry, और माइनस वन के अपॉन में एक्स प्लस थ्री, यदि आप इसको वापस सिंप्लीफाई कर दोगे तो ये ऐसे ही आ जाएगा ना, इसको करके देख लो भले ही आप। जैसे यदि यहाँ पर वापस मैं यदि इसको सिंप्लीफाई कर दूँ x plus two x plus three, तो यहाँ पर क्या है कि ये इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा, है ना, क्योंकि एक्स प्लस टू के टेबल में मतलब एक्स प्लस टू से ये जो नीचे एलसीएम हमने लिया ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये एक्स प्लस थ्री बचेगा, तो ये ये वाला एक्स प्लस थ्री जो है ऊपर जाके शिफ्ट हो जाएगा, तो एक्स प्लस थ्री और ये माइनस का एक्स प्लस टू, है ना। यदि हम इसको डायरेक्टली ऐसा काट भी सकते हैं बिना ब्रैकेट को खोले, ठीक है, तो एक्स से आपका एक्स कैंसिल हो गया और थ्री में से टू गया तो वन बचेगा, तो one upon x plus two x plus three. तो कहने का मतलब ये है कि आ वही गया वापस, है ना, जहाँ से हमने शुरू किया था। इसका मतलब ये है कि पार्शियल फ्रैक्शन जो है हमारा सही निकला है, है ना। अब इंटीग्रेशन करना देखिए कितना ईजी हो जाएगा कि अब यदि हम इंटीग्रेशन की बात करें, है ना, समाकलन जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, तो हमारा इंटीग्रेशन या समाकलन क्या था कि d x upon x plus two और एक्स प्लस थ्री था। तो यहाँ पर डायरेक्टली इसका इंटीग्रेशन निकालना उतना थोड़ा सा टफ हो रहा था, तो इसमें हमने इसलिए क्या किया कि पार्शियल फ्रैक्शन कर दिया। तो यहाँ पर हम डायरेक्टली इसको लिख सकते हैं one upon x plus two, ठीक है। यहाँ पर आप चाहें तो यहीं एक ही इंटीग्रेशन में दोनों डाल सकते हैं, minus one upon x plus three, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा डी एक्स। अब इंटीग्रेशन करना काफ़ी ईजी हो जाएगा। नीचे वाले को यदि आप टी मान लो तो ये डायरेक्टली लॉग टी का फॉर्मूला बन सकता है ना, एक्स प्लस टू को यदि आप टी मान लो, या फिर और सेपरेट कर देते हैं इसको, one upon x plus two d x minus integration one upon x plus three d x. अब देखिए अब क्या हो रहा है, यदि हम एक्स प्लस टू को टी मान लेंगे, है ना, तो यहाँ पर क्या है कि एक्स प्लस टू को टी मानने से ये d x equal to d t हो रहा है। तो यहाँ पर आप डायरेक्टली इतना तो लिख ही सकते हैं कि log x plus two minus यहाँ पे हो जाएगा लॉग एक्स प्लस थ्री। यदि आपने इंटीग्रेशन कर देते हैं उसके बाद में, है ना, तो इंटीग्रेशन करने के बाद की चीज़ है ये। प्लस आप चाहो तो लॉग एक्स लिख लो, लॉग सी लिख लो, कांस्टेंट एक लगा लो। अब लॉग वाला फॉर्मूला वापस लिख देते हैं तो ये log m minus log n, तो log log m upon n हो जाएगा, log x plus two upon log n, है ना, तो log x plus two upon x plus three, ठीक है, प्लस लॉग सी।
ठीक है, ये सब काय में चल रहा है, आई के इक्वल में चल रहा है ना, क्योंकि हम ये अभी क्या है इंटीग्रेशन वाले चीज़ कर रहे हैं, तो ये सब काय में चल रहा है, आई के इक्वल में चल रहा है। ठीक है, तो ये आपका अल्टीमेटली इसका फाइनली इंटीग्रेशन हो गया। तो हालांकि मैं समझ रहा हूँ प्रोसेस थोड़ी सी उतनी टफ भी नहीं है, यदि आप इसको एक बार इस वीडियो को फिर से एक बार अच्छे से देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, है ना। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक सब्स लाइक लाइक और कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।